अगर आप भी एक जियो यूज़र है तो आपके लिए वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बतलाने वाले हैं जियो के एक न्यू सर्विस के बारे में। जी हाँ, आज हम बतलाने वाले हैं जियो का जो न्यू सर्विस आया है jio loan के बारे में। तो क्या है यह सर्विस, कैसे आप इसका लाभ ले सकते हैं, क्या आपको इससे फ़ायदा होगा और कैसे आप इसको पे कर सकते हैं, सारा प्रोसेस आपको बतलाने वाले हैं लाइव प्रूफ प्रूफ के साथ। इससे पहले आप मेरे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि चैनल पर आपको हमेशा कुछ नया कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए सबसे पहले हम आपको बतलाते हैं कि यह क्या है जियो का लोन सर्विस। जब भी आप अपना नेट इस्तेमाल करते हैं या कोई ऐसा हेवी काम कर रहे होते हैं या कोई मूवी देख रहे होते हैं या कोई अपना इम्पोर्टेंट काम कर रहे होते हैं, उस बीच अगर आपका डाटा ख़त्म हो जाता है तो आपको रिचार्ज करना पड़ता है। अगर आपके पास रिचार्ज का कोई सुविधा नहीं है तो इसके लिए आपको बहुत ही अफसोस होता है और आप अपना काम बीच में ही बाधित और रोकना पड़ सकता है। तो आज इस समस्या को दूर करने के लिए जियो ने आपके लिए एक सर्विस लाया है, जियो का लोन सर्विस। तो कैसे आप इसको लाभ उठाएंगे, सारा आपको प्रोसेस लाइव दिखलाने वाले हैं। चलिए सबसे पहले आपको हम दिखलाते हैं कैसे आपको इस सर्विस का लाभ मिलेगा। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में जियो का जो एप्लीकेशन है माई जियो ऐप, उसको आपको ओपन करना होगा। तो चलिए हम भी कर लेते हैं ओपन। ओपन करने के बाद आपके सामने इस ऐप का फर्स्ट इंप्रेशन इस तरह से देखने को मिलेगा। और अगर आपके पास कोई ऐड आता है तो आप पहले ऐड को कट कर दीजिएगा। कट करने के बाद आपके सामने सबसे ऊपर में जो थ्री लाइन दिखाई देगा उस पर आपको टैप करना होगा। टैप करने के बाद आपके सामने इस तरह से इमरजेंसी डाटा लोन का एक ऑप्शन आ जाएगा तीसरे नंबर पर, उस पर आपको टैप कर देना है। टैप करने के बाद आपके सामने एक न्यू इंटरफेस लोड लेने लगेगा, देख सकते हैं इस तरह से। एंड आपके सामने इस सर्विस का फर्स्ट इंप्रेशन इस तरह से देखने को मिलेगा, जिसमें आपको लिखा हुआ मिलेगा कि आप एक जी बी से पाँच जी बी तक डाटा लोन ले सकते हैं। एंड पहले आप एक जी बी ले सकते हैं एंड इसके बाद फिर से एक जी बी ले सकते हैं। इस प्रकार आप पाँच जी बी तक लोन ले सकते हैं। एंड आपको पे करना होगा एक जी बी के लिए ग्यारह रुपया। जी हाँ, एक जी बी के लिए ग्यारह रुपया पे करना होगा। तो चलिए यहाँ से हम करते हैं पहले प्रोसीड। प्रोसीड पर टैप करने के बाद आपके सामने इस तरह से न्यू इंटरफेस ओपन होने लगेगा। ओपन होने के बाद आपको यहाँ दिखाई देगा, देखिए डाटा वाउचर अवेलेबल, मतलब कितना ले सकते हैं, अभी कितना आप ले लिए हैं सर आपको यहाँ देखने को मिलेगा। एंड प्राइज, तो हम अभी एक भी नहीं लिए हैं तो हमें यहाँ पाँच दिखाई दे रहा है। चलिए हम पहले टैप करते हैं गेट इमरजेंसी डाटा लोन पर। एंड इसके बाद यहाँ आपको एक्टिव नाउ पर टैप करना होगा। टैप करने के बाद आपके सामने इस तरह से आ जाएगा इमरजेंसी डाटा लोन एक्टिव का एक मैसेज, और आपके नंबर पर यह लोन सर्विस एक्टिव हो गया और आपको मिल गया एक जी बी का नेट। एंड इसके बाद देखिए मिल गया हमको, आ गया हमारे सामने एक मैसेज, और आपको भी एक मैसेज प्राप्त हो जाएगा। और अब हम बतलाने वाले हैं कि कैसे आप इसको पे करना चाहते हैं, तो कैसे आप इसको अगर आप पे करना चाहते हो तो कैसे आप इसको पे कर सकते हैं।
तो सबसे पहले आपको फिर से आ जाना है माई जियो के एप्लीकेशन में एंड इसके बाद सबसे ऊपर में आपको जो थ्री लाइन दिखाई दे रहा है उस पर आपको फिर से आपको टैप करना होगा। चलिए हम यहाँ टैप करते हैं। टैप करने के बाद फिर से जाना है इमरजेंसी डाटा लोन पर। जाने के बाद आपके सामने इस तरह से फिर से न्यू इंटरफेस ओपन हो जाएगा और उसके बाद देखिए फिर से प्रोसीड वाले ऑप्शन पर आपको टैप करना है एंड टैप करने के बाद आपके सामने फिर से एक वही इंटरफेस ओपन हो जाएगा और इसके बाद यहाँ आपको क्लियर ड्यू पर आपको टैप करना होगा। देख सकते हैं हमें हम यहाँ दिखाई दे रहा है कि हम एक लोन ले लिए हैं, तो यहाँ आपको दिखाई दे रहा है यह क्लियर ड्यू का ऑप्शन, उस पर आपको टैप करना है एंड टैप करने के बाद तब जाके आप इसको पे कर सकते हैं। चलिए हम इस पर टैप करते हैं। टैप करने के बाद आपके सामने इस तरह से फिर से न्यू इंटरफेस ओपन हो जाएगा एंड ओपन होने के बाद आप यहाँ आपको कई सारा ऑप्शन मिल जाएगा। आप गूगल पे, फ़ोन पे या debit card, net banking, credit card किसी से भी आप पे कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ से सेलेक्ट करते हैं गूगल फ़ोन पे सेलेक्ट कर लेते हैं। चलिए सबसे पहले हम यहाँ से सेलेक्ट करते हैं फ़ोन पे। फ़ोन पे सेलेक्ट करने के बाद आपका फ़ोन पे ओपन हो जाएगा और इसके बाद तब जाके आप अपना फ़ोन पे से फिर से आप उसी तरह से आप ग्यारह रुपया पे कर दीजिएगा। चलिए देखिए इसी तरह से आपको पे करना है। पे करने के बाद आपके सामने फिर से आपको एक मैसेज आ जाएगा एंड आपका यह रुपया पे हो गया। इस तरह से आप इस सेवा का लाभ ले सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो आप लोगों के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको हमेशा कुछ नया कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। तो आज इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद।